मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे।
हम्म। हम्म।
अब उन लोगों को जवाब है, मंदिर भी वहीं बन रहा है, तारीख भी बता दी गई है, पता भी चल गया है सबको कि वसंत पंचमी के दिन रामलीला अपने विराजमान होंगे फिर से। जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, जो राम को ला रहे हैं, जिन्होंने राम का टेंट हटाया है, वो तंबू हटाया है, वो बारिश में टपकते हुए ayodhya के प्रभु श्री राम का घर बन रहा है।
हाँ।
इस्लामिक कंट्री बता रहा हूं, अरब अमीरात, ईरान, इराक, जेद्दा, सऊदी, किसी भी देश में इतनी मस्जिद नहीं है जितनी भारत में अकेले मस्जिद हैं। जो इस्लामिक कंट्री हैं उनमें किसी में भी मस्जिद नहीं है इतनी जितनी भारत में, क्योंकि हिंदुस्तान में हिंदू भी मंदिर मस्जिद बनते समय सीमेंट चैरिटी करता है, दान देता है। इस्लाम धर्म के मानने वालों को अमरनाथ यात्रा से घर चलते हैं उनके साल भर। माता वैष्णो देवी की यात्रा से जम्मू कश्मीर में रहने वाले इस्लाम धर्म को मानने वाले लोगों के घरों में रोशनी, रोटी, कपड़ा और मकान पहुंचता है वहां। आज हमारे देश में महिलाएं, मुस्लिम महिलाएं सुरक्षित भी हैं। आज उनको फोन पर तलाक नहीं दिया जाता। आज उन्हें बैठकर फोन पर दूसरी महिला को अपनी गोद में लिटाल कर तलाक देने की हिम्मत नहीं कोई कर सकता। आज महिलाओं को हलाला जैसे गुजरने से, संकट से सोच नहीं सकती थी। पहले उनके ऊपर हर समय संकट मंडराता रहता था।
रामलला का जो अ, सर डिक्लेयर हो गया है डेट 22 जनवरी उद्घाटन करने वाले हैं मोदी जी। उसमें मोदी जी को इनविटेशन भी मिल गया है, आमंत्रण पत्र जो है मिल गया है, लेकिन विपक्षियों को नहीं मिला है। इस चीज़ पे बहुत अभी विवाद अ, जो है चल रहा है, तो आपको मिला है कि नहीं सर? आप जाएंगे कि नहीं?
नहीं, मैं तो, मुझे मिला है और मैं जाऊंगा।
हाँ।
और उन लोगों को इसलिए नहीं मिल पा रहा है कि उनके मुंह में राम थे, बगल में छुरी थी।
हाँ।
क्योंकि वो कहा करते थे मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे।
हम्म। हम्म।
अब उन लोगों को जवाब है, मंदिर भी वहीं बन रहा है, तारीख भी बता दी गई है, पता भी चल गया है सबको कि वसंत पंचमी के दिन रामलीला अपने विराजमान होंगे फिर से।
हम्म।
हम राम मंदिर कार सेवा में जेल गए।
हम्म।
राम मंदिर निर्माण में आंदोलन के बचपन के उस समय हम पढ़ रहे थे, टीन एज के थे, तो रखा गया हमें सबको कॉलेज में बंद करके, और वहाँ बाकायदा एक कॉलेज था उसको बना दिया गया था, अस्थायी कारागार बना दिया गया था, तो उसमें रखा गया।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ रहे, वो सर्टिफिकेट हैं, वो फोटोग्राफ हैं बचपन के। तो आज हम लोग अपने जी जीवन काल में देख पा रहे हैं और देख भी नहीं पा रहे हैं किसी की दया या किसी की राजनीतिक दल पर, राजनीतिक दल की उस पर नहीं कि हम पे दया कर दी या भीख दे दी। माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने अपने अभूतपूर्व निर्णय में कानूनी पद्धति से जो हमारा संवैधानिक सिस्टम है, संविधान का अनुसार और भारत की लोकतंत्रात्मक पद्धति के द्वारा जो हमारी माननीय सर्वोच्च न्यायालय है, उनके आदेश के बाद रामलला का मंदिर बन रहा है, टेंट हट चुका है और अब वो पूरे संपूर्ण रूप में विराजमान होंगे, जैसे कि उनके बारे में विराजमान होने की हर साल हम लोग दशहरा के दिन देखा करते हैं। दशहरा के दिन वही रामलीला दिखाई जाती है जो रामलीला लंका से आने के बाद, असत्य पर सत्य की जीत पाने के बाद, आताताई को खत्म करने के बाद, बुराई को समाप्त करने के बाद भारत में ayodhya में आकर के प्रभु श्री राम आए थे और दीप प्रज्वलित किए गए थे और उनके लिए इशारा कुछ। इस बार की दीपावली भी भव्य होगी और इस बार का नया वर्ष भी भव्य होगा, क्योंकि इस बार में ऐसा कुछ होने जा रहा है जो आजादी के छिहत्तर साल में तो नहीं ही हुआ, अंग्रेजों के समय तो नहीं ही हुआ, और मुगल आताताइयों के उन निशानों को मिटाने का काम होगा। तो इसलिए बहुत स्वर्णिम अवसर है, अमृतकाल तो चल ही रहा है और इसके लिए हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री महाराज जी, राष्ट्रीय स्वयं स्वयंसेवक संघ, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल और जो सभी इस तरह की संस्थाएं हैं, सामाजिक संगठन हैं, उन सब की भी बधाई के पात्र हैं, उनको भी बधाई।
अच्छा, विपक्षी तब ये शोर क्यों मचा रहे हैं कि भाई आमंत्रण पत्र जो है हम लोग को नहीं मिला है तो हम लोग तो नहीं जाएँगे मंदिर के उद्घाटन में?
देखिए, ये वही विपक्षी हैं जो संसद का जब उद्घाटन हुआ, संसद का उद्घाटन हुआ, ये नहीं आए साहब।
हम्म।
किसी दुश्मन का भी घर बनता है ना, पड़ोसी जलते हैं एक दूसरे से, ईर्ष्या रखते हैं, उनकी सरिया नहीं पड़ने देते, उनका बदरपुर मोरिंग रेत नहीं उतरने देते, ठीक है, उनकी कंप्लेंट करते रहते हैं एमसीडी में और झूठी झूठी। लेकिन जब उनका भी घर बन जाता है, किसी तरह आदमी तो घर अपना बना ही लेता है, फिर भी पड़ोसी पहुँच जाते हैं कि चलो भाई आवाज चलो, पिछली बातें भुला दो। लेकिन ये वो विपक्षी हैं जो संसद भवन में बैठे, संसद भवन में आए, संसद भवन में पुस्तिका पे साइन करे, संसद भवन से अपनी सैलरी लेंगे, संसद भवन उनकी नए संसद में गाड़ियाँ घुसेंगी, नए संसद में कैंटीन में बैठेंगे, सुख सुविधाएँ नए संसद की लेंगे, लेकिन संसद भवन के उद्घाटन पर ये नहीं आए, नहीं गए। वो संसद दुखी हो गया, संसद को लगा कि अरे ये तो कैसे व्यक्ति हैं, वो शेर का चिन्ह जो भारत सरकार का निशान होता है उसके पास नहीं गए, बाद में गए। तो इसलिए इनकी आदत तो क्या है, ये तो विपक्ष जो विरोध करने के लिए विरोध करते हैं। आपने देखा 370 और 35 से पहले क्या सवाल करते थे, हम भी इंटरनेशनल जाते थे, बाहर जाते थे, विदेशों में जाते थे, लोग क्या कहते थे, There is a no solution of Kashmir issue. Kashmir issue की समस्या कोई समाधान ही दुनिया में नहीं, कोई कर ही नहीं सकता। लेकिन एक सरकार ऐसी आई, एक सांसद ऐसे आए, एक गृह मंत्री जी ऐसे आए जिन्होंने एक ही दिन में 370 35 को उखाड़ के फाड़ के फेंक दिया और कह दिया आज से कश्मीर में 370 35 से खत्म, और बोल दिया जहां हुए कश जहां हुए बलिदान मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है। और एक ध्वज, एक निशान, एक राष्ट्र, एक सम्मान दिखा दिया करके, और दिख रहा है। पहली बार 13 अगस्त से 15 अगस्त तक कश्मीर के लाल चौक, लद्दाख, लेह, तिरंगे झंडे को हर घर में, हर घर तिरंगा, घर घर तिरंगा, मेरा गांव मेरी माटी मेरा देश के तहत राष्ट्रधुन, वंदे मातरम के गीत, राष्ट्रगान और हिंदुस्तान जिंदाबाद, भारत जिंदाबाद के नारे लगे।
अच्छा, जो अभी राम मंदिर का निर्माण हो रहा है इससे बहुत लोग खुश भी हो रहे हैं, लेकिन वहीं पे कई लोग जो है इसका विरोध भी कर रहे हैं कि भाई राम मंदिर बन रहा है, इससे हमें क्या मिलेगा, इससे अच्छा स्कूल कॉलेज बन जाता, एजुकेशन मिलता, हॉस्पिटल बन जाता, किसी का इलाज हो जाता।
बने हैं, इस अस्पताल भी बने हैं, ayodhya में अस्पताल भी बनेंगे।
हाँ।
जब राम मंदिर बनेगा तो अस्पताल बना, एयरपोर्ट बना ना, स्टेशन बड़ी हुई ना, टूरिस्ट साधन बने ना, होटल बने ना, जमीनें महंगी हुई ना, लोगों को रोजगार मिला ना, सरयू का उद्धार हुआ ना, विकास चित्रकूट का हुआ ना, गोंडा का विकास हुआ ना, ayodhya का विकास हुआ ना, हनुमानगढ़ी का विकास हुआ ना, लखनऊ से जाने वाले सारे रास्तों का विकास हुआ ना, सारा विकास हुआ, डेवलपमेंट हुआ, तो क्यों नहीं हुआ? वहां सब कुछ हुआ। अस्पताल तो एक छोटी चीज है, वहां तो ऐसे मंदिर बनने से, ऐसे भाव जागने से, ऐसी आस्था और श्रद्धा और विश्वास जागने से अस्पताल में जाने वालों की संख्याएं कम हो जाएंगी, महामारियों की संख्याएं कम हो जाएंगी। बीमार लोग आधे तो दवा से सही होते हैं, आधे आस्था, श्रद्धा, विश्वास और भावना से सही होते हैं।
कई गरीब बोल रहे हैं कि हमें खाने के लिए थोड़ी देगा राम मंदिर या हमें रोजगार दे देगा।
देगा ना, राम मंदिर खाने को भी देगा, राम मंदिर रोजगार देगा।
हाँ। हाँ।
जब राम मंदिर में वहां दर्शक पूरी दुनिया से पहुंचेंगे, दुनिया का सबसे बड़ा दर्शनीय स्थल बनेगा, दुनिया में सबसे बड़ा पूजा, भक्ति, शक्ति और आस्था का केंद्र बनेगा राम मंदिर, तो वहां जाएंगे ना लोग, सबके मिलेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अमरनाथ पे जाते हैं लोगों को, जम्मू कश्मीर के लोगों को रोटी नहीं देती क्या अमरनाथ यात्रा, भोजन नहीं देती क्या?
हम्म।
इस्लाम धर्म के मानने वालों को अमरनाथ यात्रा से घर चलते हैं उनके साल भर। माता वैष्णो देवी की यात्रा से जम्मू कश्मीर में रहने वाले इस्लाम धर्म को मानने वाले लोगों के घरों में रोशनी, रोटी, कपड़ा और मकान पहुंचता है। वहां खच्चर, चलाने वाले और कार्य करने वाले, प्रसाद बेचने वाले और चुनरी बेचने और तरह के होटल, व्यवसाय, बिजनेस, व्यापार, गाड़ी, पार्किंग, सब काम चलते हैं, सब वहां चल रहे हैं और सब हो रहे हैं, सब उन्हें पता अच्छी ये बातें कहने वाली हैं, इसमें सच्चाई कुछ नहीं, यथार्थता कुछ नहीं।
हम्म। अच्छा, लोग बोल रहे हैं कि भाई, लोग नहीं, विपक्षी ही बोल रही है, विपक्षी ये बोल रही है कि भाई जब जब इलेक्शन नजदीक आता है तब तक मोदी जी जो है यही एजेंडा चलाते हैं राम मंदिर का अपना वोट बैंक भरने के लिए।
अरे तो अब की तो साथ आ जाओ, अब उसके बाद कहाँ चलेगा?
हम्म।
अब की तो 24 से पहले तो निपटाए दे रहे हैं ना वो, अब तो 24 से पहले राम मंदिर बनाए दे रहे हैं, अब साथ आ जाओ और कह दो चलो एक मुद्दा खत्म हुआ, 370 35 से खत्म हुई, ayodhya मथुरा काशी का मुद्दा विकास हो गया खत्म हुआ, ट्रिपल तलाक का मुद्दा खत्म हुआ, तो थोड़े मुद्दे अब तो मुद्दे सब निपटा चुके मोदी जी, बहुत कुछ कर दिए।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ। हम्म।
अब तो क्या कर दिया, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सही हो गया है। ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महत्व ही तो है जो पाकिस्तान में भी मोदी जी के कारनामों की, कार्यों की सीमा जैसी वहां सोचती हैं और भारत आके भारत के व्यक्ति से प्यार करती हैं, अपने बच्चों को भी लाती हैं और भारत उन्हें सम्मान भी दे रहा है और सनातन धर्म भी ग्रहण कर रही हैं और सनातन के जयकारे भी कर रही हैं और भारत माता की जय कर रही हैं।
हम्म। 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 हम्म।
इसका मतलब दुनिया में भारत का डंका बज रहा ना। पाकिस्तान जैसे दुश्मन देश कहते हैं, वहां भी लोग सम्मान कर रहे हैं। बांग्लादेश से सोनिया अख्तर आती है ना भारत में, उसे भी उसके अधिकारों की लड़ाई लड़ने के लिए हमारे जैसे भाई मिलते हैं और उसकी लड़ाई दिलाते हैं और उसको पति के घर भेजते हैं, उसको सोनिया अख्तर को, और वो अपने पति के यहाँ जाती है, करवा चौथ मनाती है, जाके रहती है।
विपक्षी बोल रही है कि ये भी जो है बीजेपी वालों का एजेंडा है क्या कि इससे रोजगार मिलेगा, जो अभी जैसे yogi adityanath जी ने अलीगढ़ का नाम हरिगढ़ कर दिया, इससे भी रोजगार मिलेगा क्या नाम बदलने से?
इससे रोजगार मिलेगा
हाँ, नाम बदलने से कैसे?
नाम बदलने से। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ शहर, लोग वहां अलीगढ़ में इन्वेस्ट कम करते थे, ये सोच के तो ये तो एक कम्युनिटी के लिए काम कर रहा है।
हाँ। हम्म। हम्म।
जब हरिगढ़ होगा तो उसमें लोगों का इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगा, लोगों की दिलचस्पी लगेगी, लोग फैक्ट्रियां लगाएंगे, लोग अपने रोजगार देंगे, लोगों को कंपनी देंगे, लोगों को फैक्ट्री देंगे।
हम्म। हाँ।
निश्चित तौर पर नाम का बड़ा फर्क पड़ता है। अच्छा सुनिए सुनिए सुनिए, लोग लोग कोई सुनिए,
अलीगढ़ में क्या दिक्कत था जो हरिगढ़ करना पड़ा, जो अब लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे?
कोई रावण नाम रखता है आजकल? मुझे बताइए। रावण राजा था, विद्वान था, ब्राह्मण था, काल उसकी पार्टी से बंधा रहता था।
हाँ। हाँ। हाँ।
इसका मतलब नाम का फर्क पड़ता है, रावण नहीं रखता है।
हाँ।
और तो और केकई बहुत अच्छी नारी थी, दशरथ की रानी थी, और केकई ना होते तो शायद ayodhya में प्रभु श्री राम भगवान न बनते।
हम्म।
केकई न भेजती चौदह साल, लेकिन कोई केकई नाम नहीं रखता है। आप बताइए, केकई आपके संपर्क में नाम है, रावण नाम है? अच्छा देखिए, भाई के साथ भाई गलत करता है। बहुत विद्वान थे रावण का भाई थे कौन, वो उसका नाम विभीषण। विभीषण थे ना, विद्वान थे, ब्राह्मण थे, पुजारी थे, तिलक थे, सब कुछ था, लेकिन कोई विभीषण नाम रखता है क्या? क्यों नहीं रखता है? क्योंकि उन्होंने भाई के फर्ज को नहीं निभाया, भाई के साथ धोखा नहीं करना चाहिए, तो विभीषण नाम नहीं रखते हैं, रावण नहीं रखते हैं, केकई नहीं रखते हैं, सूपनखा नहीं रखते हैं। कोई नाम सुने आपने? मैंने तो 26 साल से वकालत कर रहा हूं और सामाजिक जीवन हूं, मैंने तो नहीं किसी के सुने। लेकिन रामचंद्र, रामलाल, कृष्ण सिंह, कृष्ण श्री कृष्ण सिंह, ठीक है, लक्ष्मण सिंह, भरत सिंह, सीता, सावित्री, गार्गी, अपाला, अनुसुईया, रजिया सुल्ताना, पद्मावती, हाडा रानी, ये सब सब बहुत नाम रखते हैं। ये तो नामों की बहुत श्रृंखला है, तो इसलिए नाम का फर्क पड़ता है, नाम से बहुत फर्क पड़ता है, इसलिए नाम के साथ भी अच्छा नाम परिवर्तन होना चाहिए। और ये था हरिगढ़ ही, उसको बदल के अलीगढ़ कर दिया गया, किया गया, ये नाम बदले गए। सोमनाथ मंदिर तोड़ा गया, ayodhya में बाबरी मस्जिद बनाई गई तोड़ के, ये सब हुआ। तो ये इस तरह से जो कुछ हुआ है वो इतिहास में है। मुगल, सभी मुगल गलत नहीं थे, लेकिन कुछ मुगल ऐसे थे, आतताई थे, जिन्होंने भारत पर, भारत की संप्रभुता पर बहुत तेजी के साथ गलत कार्य किया और कब्जा किया। लेकिन समय बदलता है, इतिहास बदलता है, आज उन नामों को बदलने की बहुत जरूरत है और वो नाम बदले जाना ठीक है।
विपक्षी ये कह रही है कि बीजेपी जो है और मोदी सरकार जो है सिर्फ एक कम्युनिटी को सनातन धर्म के नाम पे लेके चलता है, हिंदुओं को बस लेके चलता है, बाकी कम्युनिटी का के बारे में तो सोचता ही नहीं है। अभी जैसे मस्जिद गिराए जा रहे हैं और मंदिर बनवाए जा रहे हैं, ऐसा कहना है विपक्षियों का, ऐसा है क्या?
ऐसा दुनिया में, दुनिया में अरब, इस्लामिक कंट्री बता रहा हूं, अरब, अमीरात, ईरान, इराक, जेद्दा, सऊदी, किसी भी देश में इतनी मस्जिद नहीं है जितनी भारत में अकेले मस्जिद हैं। जो इस्लामिक कंट्री हैं उनमें किसी में भी मस्जिद नहीं है इतनी जितनी भारत में, क्योंकि हिंदुस्तान में हिंदू भी मंदिर मस्जिद बनते समय सीमेंट चैरिटी करता है, दान देता है, बनवाता है, विरोध नहीं करता है। इसीलिए भारत में जितनी मस्जिदें हैं या आंकड़े हैं, दुनिया में कहीं भी इस्लाम को, जो इस्लामिक कंट्री, उनमें भी उतनी मस्जिदें नहीं हैं। ये हमारी संप्रभुता है, ये हमारी अनेकता में एकता है, ये हमारी सनातन पद्धति है। हम ईद भी मनाते हैं तो होली भी मनाते हैं, तो बकरीद भी मनाते हैं, तो दीपावली भी मनाते हैं। लेकिन सनातन धर्म का जब हवन और पूजा पाठ होता है और यजमान पूजा करता है, ब्राह्मण करता है, सब मिलके करते हैं, वहां पर वो पुजारी और यजमान और परिवार के लोग अपनी भलाई की बात नहीं करते हैं। कोई आप नारा इसमें बता दीजिए, मेरे बेटे का कल्याण हो, मेरी बहू का कल्याण हो, मेरे नाती पोते का कल्याण हो, मेरी फैक्ट्री का विकास हो, मेरी वकालत का विकास हो, ऐसा नहीं बोलते। हम क्या पूजा के लास्ट में बोलते हैं?
विश्व का कल्याण हो, प्राणियों में सद्भावना हो, धर्म की जीत हो, अधर्म का नाश हो। हम धर्म की बात करते हैं, हम अधर्म का नाश करते हैं, हम धर्म की जीत करते हैं, हम प्राणियों में सद्भावना करते हैं, हम प्राणियों में नाम नहीं लेते, हम हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई का नाम नहीं लेते, हम जाति का नाम नहीं लेते, हम पंथ का नाम नहीं लेते, हम कहते हैं प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो, धर्म की जीत हो, अधर्म का नाश हो, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया। हमारे रोम रोम में बसा हुआ है। हम शाम को जब सोते हैं, धरती माता के पैर छू के सोते हैं, ऐसे हाथ लगा के सोते हैं कि हे मां, मुझे निद्रा में जा रहा हूं, मेरे कल्याण करना, इस देश का कल्याण करना। जब सुबह उठते हैं फिर हाथों से प्रणाम करके करते हैं। ये हमारी सद्भावना है, ये हमारा उद्देश्य है, ये हमारी विशालता है, ये हमारी सहृदयता है, ये हमारी उदारता है, ये हमारी दयालुता है। और इसीलिए सनातन धर्म दुनिया का सबसे बड़ा धर्म है। और अगर बड़ा ना होता तो सनातन धर्म के आधार पर शुरू हुआ योगा, जो दुनिया में योगा, यूएनओ में योगा हुआ, और आज पूरी दुनिया की ताकतें योगा को मान रही हैं और स्वास्थ्य का प्रतीक मान रही हैं, और सभी धर्म, जाति, क्षेत्र, भाषा, संप्रदाय के लोग योगा का महत्व कर रहे हैं।
अच्छा, अभी आपने बोला बहुत सुंदर बात कि प्राणियों में सद्भावना हो, ये हमारे धर्म में बोला जाता है। तो बीजेपी की सरकार ऐसा क्यों कर रही है कि मस्जिदों को टारगेट करके और मुस्लिमों को टारगेट करके ये चीज जो है काहे बिगाड़ रही है?
मुझे बताइए, मुझे बताइए, मुझे बताइए, भारत में कभी कोई मस्जिद को तोड़ा गया?
प्राणियों में सद्भावना ही नहीं बच रहा है। बताइए, लड़ाई लगवाने का काम कर रही है। हाँ।
बताइए आप। पाकिस्तान में रोज मंदिर तोड़े जाते हैं, बांग्लादेश में रोज मंदिर तोड़े जाते हैं, रोज लोग सनातन धर्म के मानने वालों पे हमले होते हैं, प्रहार होते हैं, बच्चियों का, छोटी-छोटी बच्चियों को उठा के किडनैप करके उनका धर्म परिवर्तन करा के उनकी शादी कराई जाती है, जबरदस्ती उनसे निकाह पढ़वाया जाता है और धर्म परिवर्तन कर। भारत ने किया क्या कभी? सोनिया अख्तर बांग्लादेश से आई ना भारत में, मैं उसका भाई बना ना, राखी बांधी ना, भैया दूज करेगी ना, उसको मोहम्मडन लॉ के तहत, इंस्टीट्यूशन ऑफ कंज्यूमर राइट्स के तहत मुकदमा डालकर उसके पति को दिलाया ना, करवा चौथ को भेजा ना। सीमा सचिन मीना, सीमा आई भारत में आई, उसके सम्मान में कोई कसर तो नहीं छोड़ी गई, कहीं उसके आदर में कसर तो नहीं छोड़ी गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके मान में, सम्मान में, आदर में अगर कोई भारत आता है, वो दुश्मन देश की बेटी थी। हमने दिल छोड़ खोल कर कहा कि अब डोली आई है तो गोलियाँ बंद होनी चाहिए। जब डोली आने की शुरुआत हुई है, डोलियाँ आई हैं तो गोलियाँ बंद होंगी।
हम्म।
ये हमारी सब बताना।
तो यही तो गोलियाँ चलवाने का काम कर रही है बीजेपी। विपक्षी कह रही है कि एक ही कम्युनिटी को टारगेट कर लिए हैं, ये तो
किसको कम्युनिटी को टारगेट किया, कहाँ?
मुस्लिमों को टारगेट कर दिए हैं कि ये जब से आए हैं तब से मुस्लिमों का जो है बेड़ा गर्क करके रख दिया।
नहीं नहीं, इस देश में मुझे ये बताइए, मुझे ये बताइए, मोदी जी जब से आए हैं, क्या किसी मुस्लिम व्यक्ति ने पलायन किया?
हाँ।
क्या भारत से कोई गया क्या छोड़ के? कोई एक व्यक्ति भी भारत से छोड़ के गया क्या?
तो विरोध क्यों कर रहे हैं?
अरे अगर परेशानी तो कोई गया क्या छोड़ के बताओ? और आए हैं और बने हैं यहाँ, नागरिकता मिली है।
हम्म। हाँ। हाँ।
इस्लाम धर्म के मानने वालों को पाकिस्तान के, बांग्लादेश के, अफगानिस्तान के लोगों को भारत ने नागरिकता दी है। इस्लाम को मानने वालों को नागरिकता दी है। अदनान सामी को नागरिकता दी है ना भारत में, आए हैं ना, तो फिर दिख रहा है ना। क्या कोई हीरो हीरोइन हमारे यहाँ के भारत छोड़ के गए हैं क्या? कहीं अन्य जगह सेटल हुए हैं?
हम्म।
यही हैं, यही कमा रहे हैं, यही खा रहे हैं, यही गाँव। लेकिन कुछ लोगों की आदत होती है, भारत में रहते हैं भारत माता की जय नहीं करते, हिंदुस्तान में रहते हिंदुस्तान जिंदाबाद नहीं करते।
हम्म। हम्म।
भारत का खाते हैं, गाते हैं, रोते हैं, सोते हैं, बच्चे पैदा करते हैं, शादी करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन भारत के बारे में नहीं करते। अब सीमा बोलती है आके भारत माता की जय और हिंदुस्तान जिंदाबाद, तो उनका सीना फटता है। अब वो तो बोलती है मेरा गांव, मेरा माटी, मेरी देश, तो चलती है, तो क्या परेशानी की बात।